जैश्रामित्रों डिक्टेशन स्टार्ट इस अपील के तथ्य इस अपील के तथ्य संक्सेप में इस प्रकार हैं की अभियुक्त डेश अपिलार्थी को प्रतिलिप्याधिकार अधिनियम के अधिन दंडनिय अपराधों के लिये गिरपतार किया गया था विराम इसके पस्चात उसे वीडियो पाइरेसी सेल के कारियाले में लाया गया था और उसे उसी कमरे में अभी रक्सा में रखा गया था जो रामलाल कोश्टक मृतक कोश्टक का था विराम अपिलार्थी ने हेड कोंस्टेबल कोश्टक मृतक कोश्टक के सिर पर लोहे के स्टूल से हमला करके अभी रक्षा से निकल भागने का प्रियत्न किया था जिसके कारण उसकी मृत्यू हो गई थी विराम तथा पी कॉमा बचकर भागने का प्रियास करते समय उसे पुलिस उपनिरिक्सक और हेड कांस्टेबल द्वारा पकड लिया गया था विराम अन्विशन के पस्चात अपिलार्थी के विरुद्ध एक आरोप पत्र फाइल किया गया और मामले को विद्वान अपर सेशन नयाधीस कॉमा त्वरित नयाले संख्यादो कॉमा रायपुर के सुपुर्ध किया गया विराम अपिलार्थी ने दोसीन होने का अभीवाग किया और विचारन किये जाने का दावा किया विराम विद्वान अपर सेशन नयाधीस ने दलिलों पर विचार करने और अभी लेक पर के साक्ष्य का विशलेशन करने के पस्चात अपिलार्थी को भारतिय दंड सहीता की धारा 302 और धारा 511 के साथ पठित धारा 224 के अधीन दंडनिय अपराधों के लिए दोस्चिद्ध और दंडादिष्ट किया विराम अभियुक्त डेश अपिलार्थी ने दोस्चिद्धी के आदेश से विथित होकर उच्चनेय अले के शमक्स दांडिक अपील फाइल की विराम उच्चनेय अले की खंड नियाई पीठ ने अपिलार्थी की दोस्चिद्धी की पुष्टी की और अपील खारिज कर दी विराम अपिलार्थी दोस्चिद्धी दोस्चिद्धी की और अपिल फाइल की गई विराम पिराचिंज यह विवाद गरस्ट नहीं है की अपिलार्थी डेश अभी युक्त को तारीक 12 सितंबर कॉमा 2020 को नो पच्चिस बजे अपराहन में ततकालीन पुलिस उप निरिक्षक कोष्टक अभी सा एक कोष्टक कॉमा वीडियो पाइरेसी सेल दौरा गिरपतार किया गया था और उस समय मरतक उसके साथ था विराम अभी सा एक के साक्स से यह प्रकट होता है की सुसंगत समय पर मरतक के पास कोई निवास नहीं था विराम इसलिए उसने अभी सा एक से अनुरोद किया की उसे अभी उक्त के साथ उस कार्याले कोष्टक वीडियो पाइरेसी सेल कोष्टक में रुकने के लिए अनुग्या दीजाए कॉमा जहां अभी उक्त को लाया गया था विराम अभी सा छे ने यह कथन किया की तारीक 12 सितंबर कॉमा 2020 को 23 बजी पूर्वा हन तक अभी सा एक कार्याले में था और बाद में मृतक कॉंस्टेबल और अभी उक्त को कार्याले के अंदर छोड़ कर और मृतक की अनुरोद की अनुसार बाहर सी दर्वाजा बंद करके कार्याले से चला गया था विराम अभी सा एक के इस विर्तांत को प्रती परिक्षा में चुनोती नहीं दी गई थी विराम चुकि कच्चे नक्से कोष्टक प्रदर्श पी डेश बाइस कोष्टक में कार्याले परिसर को नहीं दर्साया गया था कॉमा इसलिए अभी सा एक के साक्ष्य को भी प्रश्णगत किया गया विराम तथा पी कॉमा यह कुछ और नहीं अपीतू अन्विशक अधिकारी की और से की गई एक अनियमित्ता है विराम उपरोक्त स्थती को ध्यान में रखते हुए इस नयाले का यह मत है की अभी साच्छे के साक्ष्य पर संदेह नहीं किया जा सकता है विराम इस्टो धन्यवाद